Hey guys, welcome back to my YouTube channel once again. My name is Adish Khankal. आप सभी लोगों का स्वागत है यहाँ पे मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम यहाँ पे एक नया चैप्टर लेके आने वाले हैं। पिछले लेक्चर में हम लोग ने परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस को खत्म कर दिया। आज हम यहाँ पे चालू करने वाले एक नया chapter, something called as determinants and matrices. And यहाँ पे HSC class 11 के लिए है ये है, बट स्टेट बोर्ड के लिए, महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के लिए मैं केटर तो कर रहा हूँ सारे क्वेश्चंस, बट जो भी बच्चा matrices के बारे में समझना चाहता है, सीखना चाहता है, determinants के बारे में सीखना एंड समझना चाहता है, वो ये वीडियो को जरूर देख सकता है, because after all concept तो सेम ही रहने वाला है। तो हमारा आज लेक्चर नंबर 1 रहने वाला है, तो मेक श्योर आप सभी लोग अच्छी तरह से बैठकर एक जगह पे अच्छी तरह से समझने की कोशिश करेंगे determinants का मतलब क्या होता है एंड matrices का मतलब क्या होता है। इसके पहले बच्चों मैं लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले एक दो मिनट का टाइम लेना चाहता हूँ, आप लोगों को कुछ बताना है। मैंने कम्युनिटी पोस्ट में एक सवाल डाला था बच्चों आप सभी लोगों के लिए, एंड वो सवाल बहुत इंपॉर्टेंट था कि मैं कौन सा चैप्टर स्टार्ट कर दूं। बहुत सारे रिस्पॉन्सेस मिले आप सभी लोगों से, अच्छा लगा देखकर कि आप सभी लोग उस पर ऊपर डिपेंडेंट है एंड आप, अ, कुछ नया सीखना चाहते हैं। तो majority of the students give many responses. उसमें से ज़्यादातर मैंने रिस्पॉन्सेस देखे तो वो तीन चैप्टर में फोकस्ड है। सबसे पहला चैप्टर कौन सा था, तो that was determinants and matrices. दूसरे कुछ बच्चे बोल रहे थे स्ट्रेट लाइंस पढ़ाओ, तो तीसरे कुछ बच्चे बोल रहे थे कैलकुलस पढ़ाओ। अभी कैलकुलस में कौन सा कौन सा है, कुछ बच्चे इंटीग्रेशन बोले, डिफरेंशिएशन बोला गया, कुछ बच्चे ने लिमिट्स भी बोला, तो कुछ बच्चों ने फंक्शंस भी बोला। बट I am really थोड़ा बहुत यहाँ पे एक बात बतानी है बच्चों मुझे, स्ट्रेट लाइंस तो मैं पढ़ाने वाला हूँ, इसके बाद हम लोग स्ट्रेट लाइंस के ऊपर जाएंगे। मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स जो कैलकुलस पार्ट बोल रहे थे वो functions, limits and differentiation and integration बोल रहे थे। थोड़ा सा सरप्राइजिंग फैक्ट ये था कि किसी भी बच्चे ने ये नहीं बोला कि उनको रिलेशंस पढ़ना है। इसका ये दो ही मतलब हो सकता है, या तो आपका रिलेशंस पढ़कर हो गया है, नहीं तो आपको पता ही नहीं कि relation happens to be one of the most important concept. सबसे पहला वो समझना पड़ता है, तब जाकर फंक्शंस एंड लिमिट्स पढ़ना होता है। अगर आप ये सारे चैप्टर को स्किप करके डायरेक्टली लिमिट्स पढ़ रहे हैं तो आपने बहुत बड़ी गलती की है, आप लोग गलती करने वाले हैं। तो प्लीज बच्चों, मैं आप लोग से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, if you really are learning, आपको लिमिट्स पढ़ना है because exam में आने वाला है। मैं इतना तो बोल सकता हूँ कि लिमिट्स में अगर आपको पढ़ा दूंगा तो आप अभी के अभी सम को सॉल्व कर पाओगे, बट उसका जो इंटरनली जो एक नॉलेज होता है, वो एक लॉजिक होता है, वो आगे जाकर आपको बहुत बड़ा प्रॉब्लम करेगा अगर आपको वो नहीं पता होगा तो। तो उसका एक क्रोनोलॉजी है, उस क्रोनोलॉजी के वजह से मैं आपका लिमिट्स और फंक्शंस का चैप्टर नहीं ले पाऊंगा अभी आने वाले दिनों में, क्योंकि उसका एक क्रोनोलॉजी को मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको सेट्स को पढ़ना पड़ेगा, सेट्स होने के बाद रिलेशंस पढ़ा जाता है, रिलेशन समझने बा-, के बाद ही आपको फंक्शंस पता चलेगा। अगर मैं आपको फंक्शंस चैप्टर पढ़ा भी दूं ना तो आपको काफी सारे कॉन्सेप्ट्स तो उसका पता ही नहीं होगा, because आपने रिलेशंस ही नहीं पढ़ा है। आपको रिलेशंस पढ़ने के लिए, समझने के लिए कार्टेशियन प्रोडक्ट का मतलब समझना जरूरी होता है, एंड कार्टेशियन प्रोडक्ट आता है बच्चों से सेट्स में।
तो आपको सेट्स, फिर आप लोग को रिलेशंस, फिर आपको फंक्शंस, then लिमिट्स आता है, फिर कंटिन्यू कंटिन्यूटी आता है। अगर ये दोनों चीजें समझ में आ गए तब डिफरेंशिएशन आता है, उसमें एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स, फिर indefinite integration, definite integration, application of definite integration, उसके बाद में डिफरेंशियल इक्वेशन एंड उसका एप्लीकेशन। तो ये सारे लाइन में आते हैं बच्चों। आपके टेक्स्ट बुक में ये सारे चैप्टर लाइन में देने का रीजन ही ये था कि आप लोग को स्टार्टिंग से सब कुछ समझे, फंडामेंटली समझे। इसलिए बच्चों अगर आप लोग को चा-, आप चाहते हैं कि आपको फंक्शंस पता हो, लिमिट्स पता हो, तो आपको स्टार्टिंग से पढ़ना पड़ेगा, सेट्स पढ़ना पड़ेगा, फिर रिलेशंस पढ़ना पड़ेगा। मैं तो उसी लाइन में जाने वाला हूँ, मैं डायरेक्टली कुछ नहीं पढ़ाने वाला। I am going to go with a flow so that you could understand everything. तो फिलहाल के लिए मैं determinants एंड matrices पढ़ाने वाला हूँ। इसमें determinants बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इंजीनियरिंग के लिए, matrices भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Matrices जो है वो अगले साल फिर से रिपीट होने वाला है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में फिर से आने वाला है विद एन एडवांस्ड कॉन्सेप्ट। तो समझने की कोशिश करते हैं। इन अ नटशेल बच्चों समझने की कोशिश करते हैं पूरे चैप्टर में क्या-क्या है। तो सबसे पहला हम लोग डेफिनेशन पढ़ेंगे एंड फिर determinants का एक्सपांशन कैसे करना है वो पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे minors and cofactors of determinants, बहुत ही important concept as far as your CET and JEE level exams are concern बच्चों। अगले साल इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आने वाले हैं आप लोग को। उसके बाद प्रॉपर्टीज ऑफ determinants हम पढ़ने वाले हैं, very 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 important concept. Then applications of determinants भी हम लोग पढ़ेंगे and then we are going to learn about introduction and types of matrices. मतलब यहाँ से हम लोग मैट्रिक्स के बारे में पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं। Then matrix के ऊपर होता है operations on matrices, properties of related matrices. So there are so many concepts in this particular chapter, इसीलिए ये आधा आधा बटा हुआ है ये चैप्टर। आपके टेक्स्ट बुक में अगर आप देखोगे तो दो मिसलेनियस मिलेंगे। पहला मिसलेनियस determinants के ऊपर रहेगा तो दूसरा, अ, मिसलेनियस जो है वो matrices के ऊपर रहने वाला है। हम पूरा अभी आगे के तीन चार लेक्चर या चार पांच लेक्चर, अ, determinants के ऊपर फोकस करने वाले हैं। I want everyone to please understand this. आज का सेशन थोड़ा छोटा ही होने वाला है because we are going to learn about point number one today. Definition क्या होता है determinants का एंड एक्सपांशन क्या होता है। डेफिनेशन मतलब डेफिनेशन नहीं पढ़ेंगे, एक्सपांशन पढ़ने वाले हैं एंड नेक्स्ट लेक्चर हम माइनर्स एंड कोफैक्टर्स को पढ़ेंगे। तो इस हिसाब से हमारा एक एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं बच्चों। First of all let's recall. Recall करते हैं determinants का। हमने वो वाला कॉन्सेप्ट पढ़ाई किया था जो हमने टेंथ स्टैंडर्ड में linear equations in two variables के टाइम पढ़ा था, जिससे हम क्रेमर्स रूल से लीनियर इक्वेशन को सॉल्व कर पाए थे। वो था बच्चों कि अगर मान के चलो आपके पास एक एलिमेंट है ए करके, उसके पास दूसरा एलिमेंट है B and then C and then D, ऐसा कुछ है, तो हम एक वर्टिकल लाइन मारते थे दोनों साइड से, तो ऐसा कुछ डिटर्मिनेंट आपका दिखता था। इसको सॉल्व करने का तरीका बहुत सिंपल हुआ करता था, बट सॉल्व करने से पहले कुछ बताना चाहता हूँ। इस पर्टिकुलर चीज को अगर आप डिटर्मिनेंट को देखोगे तो आपका जो हॉरिजॉन्टली अरेंज्ड नंबर्स होते हैं उसको हम रो बोलते हैं। ये जो ऊपर का रो होता है उसको हम फर्स्ट रो बोलते हैं एंड जो सेकंड का जो हॉरिजॉन्टली आपको दिख रहा है उसको हम सेकंड रो करके बोलते हैं। So there are in all two rows. उसके बाद में अगर हम कॉलम वाइज अगर देखने जाएँगे तो पहला कॉलम जो होता है इसको हम फर्स्ट कॉलम बोलते हैं एंड जो वर्टिकली जो सेकंड पार्ट है उसको हम सेकंड कॉलम बोलते हैं। होपफुली सभी लोगों को ये पता है, बट फिर भी मुझे ये बताना है <clears throat> एक्सक्यूज मी, because ये सारे चीजें अगर आप लोग को नहीं पता है तो आप लोग को आगे जाकर दिक्कतें हो सकती है। तो first row, second row, first column and second column respectively यहाँ पे हो चुका है। अब इस पर्टिकुलर चीज में ध्यान से देखो, ये जो डिटर्मिनेंट आपको दिख रहा है ये डिटर्मिनेंट है ऑर्डर टू का। ऑर्डर टू का मतलब समझा नहीं, ऑर्डर टू मतलब two by two. Order two मतलब होता है इसके पास रो भी दो है एंड इसके पास कॉलम भी दो है, इसको ऑर्डर टू का डिटर्मिनेंट बोला जाता है। एंड हमने जो डिटर्मिनेंट निकाला था, जो हम लोग ने डिटर्मिनेंट यूज किया था बच्चों टेंथ स्टैंडर्ड में, वो एक ऑर्डर टू का डिटर्मिनेंट था जिसको सॉल्व करना हर बच्चे को आता है, बराबर ना। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो कैसे करते थे, टॉप लेफ्ट से हम लोग नंबर लेते थे एंड उसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते थे, तो ए एंड डी मल्टीप्लाई हो जाता था बच्चा, तो it use to give me A D करके, एंड फिर बी और सी को मल्टीप्लाई करते थे तो वो बी सी हो जाता था, एंड बीच में कौन सा साइन डालते थे, माइनस साइन डालते थे। बच्चों डिटर्मिनेंट में माइनस साइन डालते, इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा डिटर्मिनेंट में माइनस साइन ही आता है। एक्चुअली वो कैसा होता है मालूम है, it depends upon the number of terms. आपका सबसे पहला टर्म हमेशा पॉजिटिव ही होता है, इसलिए एडी जो है वो हमेशा पॉजिटिव है। देखो मतलब अंदर का एलिमेंट की बात नहीं कर रहा हूं, जो एडी जनरली है वो पॉजिटिव है। उसके बाद में जो सेकंड टर्म बीसी है वो नेगेटिव है। It's like alternate position में जाते हैं, तो एक और टर्म आ जाता ना बच्चा इसके आगे तो वो पॉजिटिव बन जाता, तो plus minus plus minus plus minus ऐसे बढ़ता है। तो यहाँ पे माइनस साइन उसी का रीजन है। ओके, इतना समझ में आ गया सभी लोगों को, it's not difficult right. But ये तो हमारा टेंथ स्टैंडर्ड में हमने पढ़ाई किया था, इसमें क्या नई बात थी, ये तो सबको आता है, it's not at all a big deal sir, हमें आता है। Let's try to understand the determinant of order three. And यहां से चालू होता है बच्चों कहा इंपॉर्टेंट, बहुत ही interesting concept. Determinant of order three को समझने के लिए सबसे पहले आप लोग कुछ चीजें और कु-, और कुछ टर्मिनोलॉजीज को समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किस टर्मिनोलॉजी की बात कर रहा हूं मैं, ध्यान से सुनो। अब मैंने वहां पे डिटर्मिनेंट ऑफ ऑर्डर टू में एबीसीडी करके लिखा, यहाँ पे अभी मैं A B C D E F G ऐसा नहीं लिखने वाला हूं। There is something that I have given over here. A के साथ कुछ नंबर लिखा है बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले ए का मतलब होता है कोई भी एलिमेंट, कोई भी नंबर, कोई भी नंबर हो उसको एलिमेंट बोलते हैं, तो A is an element. But ये वन वन का मतलब क्या, यहाँ पे वन वन में सबसे पहला जो नंबर होता है हमेशा, जो कि वन ही है, वो आपका रो, कौन से रो में लाई कर रहा है वो बताता है। एंड जो दूसरा नंबर है वन, वो कौन सा कॉलम में लाई करता है ये बताता है। इसका मतलब है कि अगर कोई भी बच्चा ए वन वन को पढ़ा तो उसको समझ में आना चाहिए this particular element is lying in the first row as well as the first column. तो पहले रो में भी लाई कर रहा है एंड पहले कॉलम में भी लाई करने वाला एलिमेंट को ए वन वन बोलते हैं। फिर अगर मैंने बाजू वाले को ले लिया तो जाहिर सी बात है अभी भी आप देख सकते हैं ये तो अभी भी फर्स्ट रो में ही है, इसलिए ए के बाद में वन लिखा है। बट बाद में वो अगर टू देखोगे तो that is lying in the second column, vertically देखोगे तो ये तो दूसरे पोजीशन में आ चुका है, इसलिए इसको ए वन टू करके बोलते हैं। सिमिलरली आगे जाकर आप ए वन थ्री देखोगे, ए वन थ्री का मतलब होता है this particular element is lying in the first row and the third column. सबसे पहला नंबर हमेशा रो का होता है, दूसरा नंबर हमेशा कॉलम का होता है। ये स्टैंडर्ड है, इसको स्टैंडर्ड बनाया गया है, आप स्टैंडर्ड को ही फॉलो करना है। इसके बाद में नीचे जाओगे तो प्लीज ए वन फोर करके मत बोलना, क्योंकि अभी आपका रो बदल चुका है। तो रो बदला है मतलब सेकंड रो में आ चुके हो, बट फर्स्ट कॉलम में हो। A two one, A two two and A two three respectively. तो जिस हिसाब से आप सेकेंड रो में हर एक अलग अलग कॉलम्स थे, वन, टू एंड थ्री रेस्पेक्टिवली, इसलिए कुछ ऐसा मिला। आगे जाकर मिलेगा A three one, third row first column, third row second column, third row third column respectively. And आप देख सकते हैं बच्चों यहाँ पे आप लोग का एक डिटर्मिनेंट रेडी हो चुका है। This is a determinant of order three where all the elements are actually specified according to their positions in, uh, in मतलब इन, इन टर्म्स ऑफ हम बोल सकते हैं row and column respectively. Very simple thing to understand. चलो यार इतना हो गया, बट इसको सॉल्व कैसे करें? इसको सॉल्व करने का तरीका बहुत सिंपल होता है बच्चा, बट कुछ चीजें हैं हम लोग, अ, मैं जब इलेवेंथ स्टैंडर्ड में था, बहुत सारे मेरे जो फ्रेंड्स थे जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में थे, जब हम लोग सीख रहे थे ना तो हम स्ट्राइक आउट करते थे। तो सीख रहे हो आप लोग पहली बार, इसलिए स्ट्राइक आउट बोल रहा हूँ। एग्जाम के टाइम आपको स्ट्राइक आउट नहीं करना है, please don't strike out और समथिंग। स्ट्राइक आउट मतलब क्या, कैंसिलेशन मतलब क्या, समझाता हूँ। सबसे पहले बच्चों आप लोग को यहाँ पे तीन एलिमेंट्स को उठाना है। आप कोई भी तीन एलिमेंट्स उठा सकते हैं, चाहे रो से उठा सकते हैं कोई भी, या कोई भी कॉलम से उठा सकते हैं। हमेशा प्रेफर करना फर्स्ट रो। फिर से बोलता हूँ, आप कोई भी नंबर उठा सकते हैं, चाहे रो से, कोई भी कॉलम से, किधर से भी, बट हमेशा प्रेफर करना रो का, पहला रो का। तो पहला रो मतलब पहला नंबर कौन सा है, ए वन वन। तो मैंने ए वन वन ले लिया। अब बच्चों जैसे ही आपने ए वन वन ले लिया तो ए वन वन जहां पे है, कौन से ए वन वन कहां पे है बच्चों, it is lying in the first row and first column ना। तो वहां पे रहने वाले सारे एलिमेंट्स, जैसे ए वन वन कहां पे था, फर्स्ट रो, तो फर्स्ट रो के सारे एलिमेंट्स स्ट्राइक आउट कर दो एंड ए वन वन से रिलेटेड सारे कॉलम के एलिमेंट्स उसको भी स्ट्राइक आउट करो। स्ट्राइक आउट आपको मन में करना है। अगर आप घर में बैठकर थोड़ा सॉल्व करना चाहते हो, थोड़ा रफ वर्क करना चाहते हो तो स्ट्राइक आउट कीजिए स्टार्टिंग में, बट आपको थोड़ा प्रैक्टिस ऐसा होना चाहिए कि आप मन में इसको स्ट्राइक आउट करो कि फर्स्ट रो के सारे एलिमेंट्स गायब, सेकंड रो के सारे एलिमेंट्स गायब, मतलब सेकंड रो नहीं, सॉरी, फर्स्ट, uh, कॉलम के सारे एलिमेंट्स गायब, first row and first column. तो बचता कौन है बच्चों यहाँ पे, वो सारों का डिटर्मिनेंट निकालना है, मतलब डिटर्मिनेंट ऑफ बचे हुए चीजें, A two two, A two three, A three two, A three three. ये हो गया आपका पहला पार्ट। दिखने के लिए डिफिकल्ट लगता है, बिलीव अस बच्चों, जब हम इलेवेंथ में थे हमें भी लगता था अरे कितनी डेंजरस है, बट कुछ नहीं है, चुटकी भर में हो जाता है। अगले साल तक तो मैं बोलता हूँ हर बच्चा इसको ओरली करना स्टार्ट कर देता है, इतना ईजी है। उसके बाद में साइन आएगा माइनस साइन, जैसे मैंने आप लोग को बोला था, तो यहाँ पे माइनस साइन आने वाला है। अब माइनस साइन आने के बाद बच्चों आप लोग ने ए वन वन ले लिया, मैंने आपको बोला हमेशा फर्स्ट रो को ही प्रेफर करना, तो ए वन होने के बाद कौन सा आएगा बच्चा, ए वन टू। मैंने ए वन टू लिख लिया। ए वन टू लिखने के बाद उसके भी तो स्ट्राइक आउट हो गया। अभी A one two lies in the first row, तो सारे element strike out, and A one two lies in the second column, तो सेकंड कॉलम के सारे स्ट्राइक आउट। तो आपको डिटर्मिनेंट किसका निकालना है, बचे हुए चीजों का, जैसे A two one, A two three, A three one and A three three. समझ में आ गया।
ओके, उसके बाद में माइनस हो गया तो अभी फिर से प्लस आता है। मैंने बोला ना ऑल्टरनेटिवली होता है, प्लस माइनस प्लस, बार बार माइनस नहीं होता है, प्लस माइनस प्लस माइनस। तो आगे जाकर फोर्थ होता, फोर ऑर्डर का होता तो और एक यहाँ पे माइनस आ जाता, बट हमारा फोर ऑर्डर नहीं है, तीन ही ऑर्डर है। तो यहाँ पे ए वन थ्री आ जाएगा which happens to be the last element of that row, first row का। तो ए वन थ्री आ गया तो वो पर्टिकुलर रो पूरी तरह से स्ट्राइक आउट करना है एंड पूरी तरह से कॉलम को भी स्ट्राइक आउट करना है। तो बचा हुआ जो एलिमेंट रहेगा वो हमारा एलिमेंट्स डिटर्मिनेंट निकालना है उसका। तो कौन कौन है, ए टू वन है, ए टू टू है, ए थ्री वन है एंड ए थ्री टू है। काम खत्म हो गया, बहुत सिंपल। अब बच्चों मुझे नहीं लगता कि आप लोग को यहाँ पे रेस्पेक्टिव determinants निकालना नहीं आता होगा, क्योंकि अगर आप लोग देखोगे तो वो डिटर्मिनेंट जो निकाल रहे हैं वो टू बाई टू का है, order two and order two का डिटर्मिनेंट आपको निकालना आता है, आप लोग आराम से निकाल सकते हैं। Let's try to understand बच्चों, Determinant of Order 3 अगर आप लोग को पूरी तरह से समझ में आ चुका है तो क्यों ना जरा देखा जाए कि आप लोग को कितना समझा है विद the help of कुछ क्वेश्चंस। एक्सरसाइज 4.1, इसमें टोटल 6 क्वेश्चंस है। आज हम यहाँ पे 3 ही क्वेश्चंस लेने वाले हैं because fourth, fifth and six जो क्वेश्चन है वो माइनर एंड कोफैक्टर से रिलेटेड है। मैंने सोचा कि उसको अलग से वीडियो में ही आप लोग को सिखाया जाए। चलो एक्सरसाइज 4.1 का क्वेश्चन नंबर 1 क्या बोलता है, find the value of determinant. And यहाँ पे मैंने सब क्वेश्चन नंबर 2 लिया है। इसका ये मतलब है कि सब क्वेश्चन नंबर 1 कुछ ज्यादा ही इजी होगा, इसलिए मैंने वो नहीं लिया है। ट्राई करके देखो बच्चों, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। सब क्वेश्चन नंबर 2 कौन सा है बच्चों, अगर आप देखोगे तो ये तो टू बाई टू का है, तो क्यों पढ़ा रहे हो? क्योंकि यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर है। मैंने सोचा कि चलो कॉम्प्लेक्स नंबर वाला टॉपिक है तो थोड़ा सा पढ़ाया जाए। कॉम्प्लेक्स नंबर है बच्चों, इसको कैसे सॉल्व करोगे? पहला क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना, two I multiplied by minus I, मतलब आई नहीं मतलब आयोटा है, मैंने अभी आई बोला मतलब आई मत समझना, आयोटा है। Two iota multiplied by minus iota and minus three multiplied by four हो जाएगा। Very simple thing to understand. चलो इसमें ना मैंने थोड़ा सा शॉर्टकट किया है because मुझे ऐसा लगता है कि I am assuming that आप लोग को अभी कॉम्प्लेक्स नंबर्स आता है, क्योंकि देख सकते हो बच्चों माइनस को थोड़ी देर के लिए बाहर भी रख देते तो आयोटा और आयोटा मतलब आयोटा का स्क्वायर होता है, आयोटा का स्क्वायर कितना होता है बच्चों, what is iota square? Iota square is minus one and already एक माइनस था तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो ये पॉजिटिव 2 बन जाएगा बच्चों। यहाँ पे माइनस फोर थ्री जार होता है ट्वेल्व, टू माइनस ट्वेल्व कितना देगा बच्चों, माइनस टेन। आपका यहाँ पे क्वेश्चन खत्म भी हो गया, एज सिंपल एज that. अगर हम जाएँगे बच्चों सब क्वेश्चन नंबर 4, फिर से सब क्वेश्चन नंबर 3 क्यों नहीं लिया, because सब क्वेश्चन नंबर 3 बहुत सिंपल है, आप लोग खुद से ट्राई करोगे बच्चों, it's a very simple concept. I am going to go with sub question number 4। Sub question number 4 मेरा फेवरेट है, इसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है। जो भी बच्चा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का होगा या फिर जिसने अभी तक तो पढ़ाई करना स्टार्ट कर लिया होगा, उस बच्चे को इसके बारे में पता रहेगा। ये जो डिटर्मिनेंट आपको दिख रहा है A H G, H B F, G F C, वैसे तो दिखने के लिए नॉर्मल इलेवेंथ स्टैंडर्ड बच्चे को ये साधारण सा एक डिटर्मिनेंट दिख रहा होगा, बट जिस बच्चे ने पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस करके पढ़ा है उसको पता रहेगा कि ये कितना इंपॉर्टेंट है। ये कोई जनरल नहीं है, ये सादा सुदा डिटर्मिनेंट नहीं है बच्चों। I hope everyone knows this part. Pair of straight lines है, अगले साल का है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का है, उनको पता होगा। जब मैं इलेवेंथ स्टैंडर्ड में था तब मेरे जो दोस्त थे वो क्लासेस में ज्वाइन करते थे, उधर ट्यूशन्स में जाते थे, तो उन्होंने मुझे बताया था कि उनको एक हिंट दिया था टीचर्स ने। अभी भी बहुत सारे हिंट्स ऐसे मिलते हैं। तो मुझे जो बताया गया था वो कुछ ऐसा था, all hot girls having beautiful faces go for club. मैं बोला अरे ये क्या फालतूगिरी है। सो दिस इज समथिंग, आज भी बहुत सारे ऐसे निमोनिक्स चलते हैं, ऑल, uh, कौन से कौन से girls having beautiful faces go for, uh, coffee, go for club, कुछ भी होता है, but, uh, forget about those things, वो आगे की बात है। अभी फिलहाल के लिए इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व करना है। बच्चों डिटर्मिनेंट को सॉल्व करते वक्त मैंने यहाँ पे थोड़ा सा शॉर्टकट किया है, but I will be expecting from all of you to do entirely, क्योंकि मेरा काम है यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट सिखाना। कैसा लिखना है कैसा नहीं लिखना है वो आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करेगा एंड वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। चलो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ए ले लिया। अब ए ले लिया बच्चों तो आप देख सकते हो ए से रिलेटेड पहला रो एंड ए से रिलेटेड पहला कॉलम कैंसिल हो जाएंगे। तो किसका डिटर्मिनेंट लेना पड़ेगा मुझे, बी एफ और एफ सी का लेना पड़ेगा। मैंने शॉर्टकट कर दिया, बी एफ और एफ सी का डिटर्मिनेंट निकालो ना डायरेक्टली, तो क्या हो जाएगा B C minus F square, काम खत्म। मैंने बोला था ना बच्चों कैसे फटाफट से हो जाता है। फिर माइनस सेकेंड एलिमेंट कौन सा है बच्चा रो में, एच है तो माइनस एच। फिर एच वाला जो पार्ट है कॉलम में कैंसिल कर दो एंड ऊपर ए एच जी कैंसिल कर दो, तो बचा कौन, एच एफ जी सी। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करो, H C minus F G, very simple, plus बाद में थर्ड कौन सा था एलिमेंट यहाँ पे जी था, तो यहाँ पे जी आ जाएगा बच्चों। एंड जी आने के बाद आपका जी से third column and first row cancel होने के बाद आपके पास बचेगा कौन सा, G, H B G F, H B G F, cross multiply करो, H F minus B G करके मिल जाएगा। Open the brackets over here बच्चों, आप लोग का काम ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा। ओपन करोगे तो क्या हो जाएगा, ए बी सी करके आ जाएगा, माइनस ए एफ स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे माइनस सी एच स्क्वायर हो जाएगा, प्लस हो जाएगा बच्चों, then F G H हो जाएगा, प्लस फिर से यहाँ पे एफ जी एच हो जाएगा and minus B G square करके हो जाएगा। It's a very simple concept, कुछ भी डिफिकल्टी यहाँ पे नहीं थी। मैंने यहाँ पे थोड़े अरेंजमेंट किए, रीअरेंजमेंट किए एंड कुछ लाइक टर्म्स था उसको सॉल्व किया। कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है, ऐड हो रहा है उल्टा। तो मैंने पहले ए बी सी लिखा, फिर आपने वहां पे एफ जी एच और एफ जी एच का एडिशन देखा बच्चों, हाँ वो दो एफ जी एच बनेगा, तो two plus two F G H बनेगा। बाद में मैंने, अ, अल्फाबेटिकली कुछ लिखा है तो माइनस ए एफ स्क्वायर को मैंने पहला लिखा, फिर अल्फाबेटिकली बी आता है तो माइनस बी जी स्क्वायर लिखा, एंड फिर अल्फाबेटिकली सी आता है तो माइनस सी एच स्क्वायर लिखा। आगे कुछ नहीं कर सकते थे, बस इतना ही सॉल्व करना था। आपने क्वेश्चन नंबर वन के दोनों सब क्वेश्चन सॉल्व कर लिए and it was as simple as that. अब बताओ बच्चों, आप लोग को determinant of order two and determinant of order three में कुछ दिक्कतें हुई, कुछ डिफिकल्टी फेस हुआ? I hope not guys. Okay चलो, अगर आप लोग को नहीं दिक्कतें हो गई, बेसिक क्वेश्चन समझ में आ गया रहेगा, तो I hope आप लोग ने अब तक सब क्वेश्चन नंबर वन एंड सब क्वेश्चन नंबर थ्री खुद से किया ही होगा। अगर किया है तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू के पास। Find the value of x if the determinant's value is already given to you. Determinant का वैल्यू कुछ ऐसा देके रखा है बच्चों कि ये डिटर्मिनेंट है आपका एंड इसका आंसर जीरो है एंड आपको x का वैल्यू निकालना है। <clears throat> बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है बच्चों, सिर्फ आपको डिटर्मिनेंट यूज करना है एंड ये भी टू बाई टू है तो आपको तो आता है। टू बाई टू के हिसाब से हमने क्या सीखा था बच्चों, कि क्रॉस मल्टीप्लाई मतलब x square minus x plus one multiplied by x plus one minus x plus one into x plus one is equal to zero. यहाँ पे बच्चों इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो अलग-अलग तरीके। तरीका नंबर वन जो मैंने नहीं सिखाया है, आप खुद ट्राई कर सकते हैं, वो ये है कि अगर आप देखोगे दोनों टर्म में x प्लस वन कॉमन लिया जा सकता है। आप ट्राई करो बच्चों, x प्लस वन को कॉमन लेने की कोशिश करो एंड ब्रैकेट में बाकी सारे टर्म्स ले लो, बट याद रखें बच्चों कि वहां पे बीच में माइनस साइन है, इसलिए आपका साइन चेंज हो सकता है x प्लस वन का। आप ट्राई करो, उससे भी आंसर मिलता है। मेथड नंबर टू, डायरेक्टली स्टार्टिंग के दो टर्म एंड बाकी, अ, दो फैक्टर एंड बाकी के सेकंड टर्म के दो फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करके आओ, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज करो जो मैंने किया है। ओके, चलो, x square into x becomes x cube, x square into one becomes plus x square, फिर minus x into x becomes minus x square, minus x into one becomes minus x, one into x becomes plus x and one into one becomes plus one. ये हो गया मेरा पहला। दूसरा, यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो इधर आपको एक्सपांशन करने की भी जरूरत नहीं है। X plus one into x plus one मतलब x प्लस वन का स्क्वायर होता है, which is a square plus two a b plus b square, मतलब x square plus two x plus one, but bracket के अंदर बिकॉज बाहर माइनस साइन है, इज इक्वल टू जीरो। यहाँ पे जरा मैंने ब्रैकेट को ओपन कर दिया सबसे पहले, so that everything will be cancelled out together. तो minus x square minus two x and minus one is equal to zero बन गया। अब चेक करो बच्चों यहाँ पे क्या क्या कैंसिल हो रहा है। काफी सारे टर्म्स तो कैंसिल ही हो रहे हैं, जैसे x square x square cancel हो जाएगा, minus x plus x cancel हो जाएगा एंड वन और वन भी कैंसिल हो जाएगा, बचेगा तो सिर्फ एक्स क्यूब एंड फिर, uh, प्लस वन और माइनस वन कैंसिल हो गया तो minus x square and minus two x is equal to zero. अगर आप देखोगे ध्यान से यहाँ पे तो आप एक्स को कॉमन ले सकते हैं, यहाँ पे कॉमन फैक्टर लिया जा सकता है, तो एक्स मल्टीप्लाइड बाय क्या हो जाएगा, x square minus x minus two is equal to zero. इसका मतलब यह है कि बच्चों either x is equal to zero हो जाएगा और x square minus x minus two is equal to zero हो गया। चूंकि सबको पता ही था कि बच्चा एक, एक क्यूबिक इक्वेशन था, तो इसमें तो तीन रूट्स मिलना तो ऑब्वियस था, तो तीन रूट्स मिलना है, हमें पहला रूट मिल चुका है x का वैल्यू जीरो करके। बाकी के दो रूट्स निकालने के लिए ना बच्चों आपको नहीं लगता यहाँ पे कि मेरी जरूरत ही नहीं है आप लोग को। Don't you really think x square minus x minus two is equal to zero is a very simple quadratic equation which you are suppose to solve on your own. आप कर पाओगे बच्चों? एंड ये तो फैक्टराइज भी हो सकता है, ऐसा भी नहीं है कि फॉर्मूला मेथड से करना है, कुछ नहीं है। टू का फैक्टर निकालना है बच्चों, माइनस टू का, जो बीच में माइनस वन दे दे, माइनस टू प्लस वन करोगे तो मिलेगा। तो एक ब्रैकेट होगा एक्स माइनस टू का, दूसरा ब्रैकेट होगा एक्स प्लस वन का। अगर उसको सॉल्व करने जाओगे, मेरी तरह शॉर्टकट मत करना, आप सॉल्व करना। कुछ चीजें मैंने आप लोग को दी है, कमेंट्स में देखते रहता हूँ, जब मैं आप लोग को कुछ शॉर्टकट करके देता तो आप बोल देते हो कि हम भी एग्जाम में ऐसा करेंगे। थोड़ा मेहनत भी करो बच्चों, हर जगह पे शॉर्टकट मत यूज करना। तो, um, मेक श्योर कि आप लोग थोड़ा सॉल्व करें।
आप लोग को ट्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे शॉर्टकट किया है ताकि आप खुद करो। ओके, सब कुछ स्पून फीडिंग नहीं कर सकता। तो यहाँ पे अगर आप लोग सॉल्व करोगे तो x का वैल्यू या तो माइनस टू मिलेगा आप लोग को, नहीं तो sorry x minus two and x plus one बोला ना मैंने, तो x minus two है तो x का वैल्यू प्लस टू हो जाएगा या फिर x का वैल्यू माइनस वन हो जाएगा। So these are the values that you are going to get. And x के कौन से कौन से वैल्यू एक्सेप्टेड है, all the values are accepted. कोई नेगेटिव कोई पॉजिटिव फर्क नहीं पड़ता। X का वैल्यू जीरो होगा, माइनस टू, टू होगा और माइनस वन होगा। All these things are the values of x and it is as simple as that. जाते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर टू के, find the value of x वाला और एक क्वेश्चन, सब क्वेश्चन नंबर टू। सब क्वेश्चन नंबर टू जाहिर सी बात है सबको पता ही चल चुका रहेगा कि this will be a three by three का ऑर्डर का मैट्रिक्स। यहाँ पे x minus one two, two x one minus three, three minus four and five करके दिया है and that is equal to twenty nine करके लिखा है। क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है बट आप लोगों को डिटर्मिनेंट को एक्सपांड करना आना चाहिए। चलो सबसे पहले हमने क्या सीखा था बच्चा, हम ऊपर का रो का, ऊपर वाले रो का तीनों एलिमेंट लेंगे एंड उस हिसाब से डिटर्मिनेंट निकालेंगे। तो पहला मैंने x ले लिया, अगर मैंने x लिया तो फर्स्ट रो के एंड फर्स्ट कॉलम कट, तो बचेगा कौन सा बचा, one minus three minus four five. थोड़ा सा इधर मैं लिख के दे सकता था आप लोग को, आप लिख कर आओगे स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में आप लिख कर आओगे, डिटर्मिनेंट लिखोगे जैसा मैंने फॉर्मूला में बताया था वैसा, मैंने शॉर्टकट कर दिया। मुझे बताओ ना बच्चे, यहाँ पे, अ, one minus three and minus four and five का डिटर्मिनेंट कितना, आप निकाल के देखो ना बच्चों कितना मिलेगा। वन फाइव ज़ा five minus minus three into minus four is twelve, मतलब फाइव माइनस ट्वेल्व होना चाहिए। चेक करो फाइव माइनस ट्वेल्व, मेरा तो बराबर हो गया। माइनस लिख रहा था यहाँ पे, आपने प्लस कैसे लिखा सर, प्लस कैसे? अरे ऊपर देखो माइनस लिखना था, मैंने माइनस भी लिखा था पर उधर ऊपर माइनस वन है, माइनस ऑफ माइनस वन हो गया वो, तो माइनस लिखना था एंड ऊपर माइनस वन है। सेकंड देखो ना, सेकंड एलिमेंट दिख रहा है आप लोगों को फर्स्ट रो का माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस हो गया तो वन। एंड उसके बाद में वो सेकंड कॉलम का और फर्स्ट रो का स्ट्राइक आउट हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा क्या, two x into five that is ten x minus minus three into three, minus of minus plus होता है, थ्री थ्री नाइन होता है, मतलब टेन एक्स प्लस नाइन होना चाहिए। देखो टेन एक्स प्लस नाइन करके मिल गया एंड प्लस फिर टू आएगा यहाँ पे एंड टू रहेगा तो बच्चों टू कहाँ पे था, फर्स्ट रो में था ना, तो फर्स्ट रो का पूरा strike out and third column का स्ट्राइक आउट, तो आपको मिलेगा इतना सा two x one three and minus four. उसको सॉल्व करो बच्चों, two x into minus four कितना होता है, minus eight, minus one three three होता है, तो minus eight x minus three, very simple. चलो इसको सॉल्व करते is equal to twenty nine करके उन्होंने लिखा है। ब्रैकेट को ओपन करना पड़ेगा तो five x minus, sorry bracket को ओपन करने की भी जरूरत नहीं है, ब्रैकेट के अंदर तो फाइव माइनस ट्वेल्व है, लाइक टर्म है, ये तो और भी इजी है। फाइव माइनस ट्वेल्व तो माइनस सेवन होता है, तो minus seven into x minus seven x हो जाएगा। हाँ ये इजी है। इधर ब्रैकेट को ओपन करना पड़ेगा, one into ten x ten x होता है, वन इंटू नाइन नाइन होता है। इधर भी लाइक टर्म है क्या, नहीं लाइक टर्म नहीं है, इधर ब्रैकेट को ओपन करना पड़ेगा। तो two into minus eight x होता है minus sixteen x and two into minus three होता है minus six is equal to twenty nine. अब आपको थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा, the like terms are there over here, like terms कौन सा कौन सा दिख रहा है, ten x minus seven x होता है three x and three x minus sixteen x होता है माइनस थर्टीन एक्स, तो यहाँ पे माइनस थर्टीन एक्स मिलना चाहिए।
एंड, अ, अगर आप लोग देखोगे तो नाइन माइनस सिक्स कितना होता है, थ्री होता है, बट वो थ्री उधर जाएगा तो ट्वेंटी नाइन माइनस थ्री होगा जो कि ट्वेंटी सिक्स देगा। तो मुझे minus thirteen x is equal to twenty six मिला, तो एक्स का वैल्यू तो सभी लोगों को पता है, it will become twenty six upon minus thirteen, which will give me the answer as minus two. आपको x का वैल्यू मिल भी चुका। सो अनलाइक द प्रीवियस वाला क्वेश्चन, वहां पे हमें तीन आंसर्स मिले थे, तीन सॉल्यूशंस मिले थे x के। यहाँ पे x का सिर्फ एक ही वैल्यू मिलेगा because it's not a, uh, cubic और अ, क्वाड्रेटिक इक्वेशन और समथिंग। हमें जो इक्वेशन मिला था वो एक सादा सुदा लीनियर था, तो इसका एक ही आंसर मिलेगा and it was as simple as that. बहुत सिंपल था ना बच्चों, होपफुली आप सभी लोगों को समझा है। चलो क्वेश्चन नंबर टू हो गया है, तो let's proceed for the last question for today and that is question number three. Question number three बोलते हैं find x and y if the determinant is given to you four iota, iota cube, two iota, one, three iota square, four, five, minus three and iota, and इसका आंसर कुछ देखे रखा है that is x plus iota y where iota square is equal to minus one. देखने के लिए बहुत डिफिकल्ट लगता है बट बहुत सिंपल है। एक्चुअली उन्होंने हमसे x एंड y का वैल्यू पूछा है, वो बाद में की बात है, छोड़ दो। हमें यहाँ पे एक डिटर्मिनेंट देके रखा है एंड उस डिटर्मिनेंट का वैल्यू भी देके रखा है एंड एक वो डिटर्मिनेंट का जो वैल्यू है वो एक कॉम्प्लेक्स नंबर है x प्लस आयोटा वाई, जहाँ पे आयोटा स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन देके रखा है, दिया नहीं तो भी हम लोग को फर्क नहीं पड़ता, हमें पता है iota is equal to root of minus one, तो iota square is always equal to minus one. Very simple. चलो इसको सोल्यूशन निकालते हैं। सबसे पहले बच्चों डिटर्मिनेंट देखे रखा है तो I am going to write the thing as it is and अभी हम डिटर्मिनेंट को एक्सपांड करते हैं। एक्सपांड करना आता है ना बच्चों, चलो एक्सपांड करने के टाइम पहला क्या लेंगे, पहले रो के एलिमेंट्स, तो फोर आयोटा, फोर आयोटा लेने के बाद बच्चों हमें क्या करना पड़ेगा, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना, डिटर्मिनेंट निकालना पड़ेगा। चलो आराम से निकालो। Three iota square into iota होता है three iota cube minus four into minus three होता है माइनस ट्वेल्व, तो माइनस माइनस मतलब प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, इसलिए मुझे मिला three iota cube plus twelve. यहां तक सिंपल था बच्चों, मैंने डिटर्मिनेंट निकाला। फिर माइनस उसी रो का second element iota cube, iota cube लेने के वजह से फर्स्ट रो गायब हो गया एंड सेकंड कॉलम गायब हो गया, बचता क्या है one four five iota, one four five iota. Cross multiply करो, डिटर्मिनेंट निकालना है ना, one into iota iota minus four five twenty, तो आयोटा माइनस ट्वेंटी हो जाएगा। वेरी सिंपल। चलो प्लस फिर थर्ड, uh, एलिमेंट जो है फर्स्ट रो का टू आयोटा, अगर टू आयोटा लिया तो फर्स्ट रो गायब हो गया, थर्ड कॉलम गायब हो गया, बचा हुआ number one into minus three minus three minus three iota square into five fifteen iota square, तो यहाँ पे minus three minus fifteen iota square हो जाएगा, is equal to x plus iota y मिल जाएगा। एज सिंपल एज that. यहाँ तक सिंपल है, एवरीवन अंडरस्टूड। अभी ना बच्चों यहाँ पे दो तरीके हैं सॉल्व करने के लिए। कुछ बच्चे क्या करते हैं, वहां पे जो आयोटा क्यूब दिया है ना उसको डायरेक्ट सॉल्व कर लेते हैं, आयोटा क्यूब के जगह पे डाल देते हैं माइनस आयोटा। सबको पावर्स ऑफ आयोटा आता है ना बच्चों, आयोटा मतलब आयोटा, आयोटा स्क्वायर मतलब माइनस वन, आयोटा क्यूब मतलब minus iota, iota to the power four मतलब वन। कुछ पता है ना, ये सब कुछ सीखा है हमने कॉम्प्लेक्स नंबर में, नहीं पढ़ा है तो प्लीज जाकर देख लेना। चाहे तो मैं आप लोग को यहाँ पे लिंक डाल दूंगा कॉम्प्लेक्स नंबर का, नहीं तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाकर भी जाकर देख सकते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर पूरा पूरा सिखाया। यहाँ पे कुछ बच्चे डायरेक्टली सब्सटीट्यूट कर देते हैं आयोटा क्यूब का वैल्यू, आयोटा स्क्वायर का वैल्यू करना है तो कर सकते हैं, मैंने नहीं किया। मैंने क्या किया मालूम है, मैंने ब्रैकेट को ओपन कर दिया, तो four iota into three iota cube, four iota to the power four हुआ, एंड फोर आयोटा इंटू ट्वेल्व हो गया फोर्टी एट आयोटा, सिंपल था। And minus iota cube into iota कितना होता है, minus iota to the power four हो जाएगा, and minus of minus plus है तो ये हो जाएगा ट्वेंटी आयोटा क्यूब हो जाएगा। एंड फिर two iota into minus three होता है minus six iota, and two iota into fifteen iota square है तो थर्टी आयोटा क्यूब होना चाहिए माइनस में, तो minus thirty iota cube is equal to x plus iota y. मैंने ऐसा क्यों किया? क्योंकि मैथमेटिक्स में बहुत सारे तरीके होते हैं करने के, मुझे ऐसा लगा, मैंने ऐसा किया। आपको वैसा नहीं पसंद है, आपको कुछ और एक्सपेरिमेंट करना है कर लो। मैं अपने स्कूल लेवल में अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स करता था एंड फाइनली मुझे आंसर सेम मिलता था। इससे मुझे एक तसल्ली मिलती थी कि मैं एग्जाम में कौन सा भी मेथड से करके जाऊंगा तो मुझे कोई टेंशन नहीं। This is how you have to look for many solutions. जो तुम्हारे मन में आता है ना, तो आप लोग क्या करते हो मालूम है, जब आपके मन में एक सवाल आता है तो आप डायरेक्टली टीचर से पूछते हो, कमेंट्स में पूछते हो कि ऐसा करेगा तो चलेगा क्या। पूछना अच्छी बात है, बट क्या आपने करके देखा क्या? What if आप खुद करके देखोगे एंड आपको मिलेगा तो आपको पूछने की भी जरूरत नहीं है ना। So I never use to ask my teacher all those things before doing. मैं पहले क्या सोचता था, मन में आया ही है तो करके देखते हैं। आप लोग भी ऐसा ट्राई करके देखने का कि आ रहा है कि नहीं। अगर आपको नहीं आया तो आप मुझे कमेंट में बोल सकते हैं कि ऐसा होता है क्या, चलता है क्या, या फिर मैंने ट्राई करके दिया मुझे नहीं मिला, what was the reason, you can tell me. But बिना किए सवाल मत पूछना, पहले ट्राई करके तो देखो whatever the question is in your mind. Okay, यहाँ पे बच्चों अभी मैंने सॉल्व करना स्टार्ट कर दिया, बट सॉल्व करने से पहले कुछ लाइक टर्म्स थे उसमें मैंने सॉल्व किया। 12 iota to the power 4 minus iota to the power 4, 11 iota to the power 4 हो जाएगा। लाइक टर्म्स देखो बच्चों। फिर आयोटा क्यूब का कौन सा दिख रहा है क्या? हाँ दिख रहा है। 20 iota cube minus 30 iota cube होता है माइनस टेन आयोटा क्यूब। फिर और कौन सा लाइक टर्म है यहाँ पे? हाँ लाइक टर्म है। आयोटा स्क्वायर तो दिख ही नहीं रहा है, छोड़ दो। 48 आयोटा माइनस 6 आयोटा कितना हो गया? 42 आयोटा, तो प्लस 42 आयोटा हो जाएगा, is equal to x plus iota y. अरे इसको कंपेयर नहीं कर पा रहे, अरे कंपेयर करना क्यों है, अभी तो वैल्यू डालना बाकी है। Iota to the power 4, ioto, iota raise to 4 कितना था बच्चा? 1 था, तो 11 इंटू वन मतलब 11 ही हो जाएगा, काम खत्म। आयोटा का क्यूब, हम्म, आयोटा का क्यूब था बच्चों minus iota, but minus ten already है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस टेन आयोटा हो जाएगा। माइनस आयोटा था ना, तो माइनस तो ले लिया उधर, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, ten iota plus forty two iota, उसका कुछ नहीं कर सकते, रहने दो, is equal to x plus iota y. अगर आप अच्छी तरह से ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे फिर से लाइक टर्म है, तो वो क्या है, ten iota plus forty two iota, जो कि देता है आप लोग को फिफ्टी टू आयोटा।
Is equal to x plus iota y. Comparison करना आता है, इक्विलिटी ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स का कॉन्सेप्ट पढ़ा था बच्चों, अलजेब्रा ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स में सिखाया था मैंने कि अगर आपके दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स इक्वल होते हैं तो उसका रियल पार्ट हमेशा रियल पार्ट के साथ इक्वल होता है एंड उसका इमेजिनरी पार्ट हमेशा इमेजिनरी पार्ट के साथ इक्वल होता है। तो यहाँ पे रियल पार्ट कौन सा है बच्चों, पहले कॉम्प्लेक्स नंबर में 11 है, दूसरे में एक्स है, तो सबको पता है एक्स का वैल्यू 11 देगा एंड वाई का वैल्यू कितना देगा बच्चों, जो इमेजिनरी पार्ट है 52, आयोटा मत बोलो, y is equal to 52, तो x is equal to 11 and y is equal to 52। क्या हमें उन्होंने वही फाइंड करने बोला था? डेफिनेटली हमें x and y का वैल्यू निकालना था, हमने निकाल दिया। And this is how you have solve this question. आपने यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर का रिवीजन भी कर दिया, आपने पिछले साल का determinants का रिकॉल कर दिया, एट the same time आपने कुछ नया सिखाया यहाँ पे, expansion of a determinant of the order 3, and it was as simple as that. इससे रिलेटेड ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है, बट आगे जाकर और एक्सपांशन के क्वेश्चंस आने वाले हैं। मेक श्योर आप सभी क्वेश्चंस को अच्छी तरह से करो। अगर आप लोग को ये सारे चीज़ें जमेगा तो लेक्चर नंबर 2 जो होगा वो बहुत ही इंटरेस्टिंग जाने वाला है आप सभी लोगों के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आप लोग को बहुत मजा आएगा। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को अच्छी तरह से देखें, समझे एंड बाकी के जो दो क्वेश्चंस हमारे बचे थे सब क्वेश्चंस उसको ठीक से करें एंड टेक्स्ट बुक के पीछे उसका सोल्यूशन ढूंढे एंड चेक करें कि आप लोग का आंसर बराबर आ रहा है कि नहीं। होपफुली आप सभी लोगों को एक basic concept of determinant solving of order 3 समझ में आ चुका है। आगे और भी ऐसे क्वेश्चंस आएंगे, तो अगर आपको पसंद आया रहेगा बच्चों, जेन्युइनली अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आया रहेगा तो don't forget to show some love and support by liking the video and sharing with all your friends who are searching for determinants and matrices chapter. At the same time अगर चैनल पे नए होंगे तो Subscribe करना भी ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक take care of yourself, love you all, thank you so much and Happy Learning.